नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही स्पेशल gwar fali ki sabji, जो कि एकदम देसी तरीके से बनने वाली है। तो आप लोग ज़रूर देखिएगा लास्ट तक वीडियो। ये सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी होती है। तो मैं मार्केट गई कल, मुझे ये दिख गया तो मैंने सोचा ले चलती हूँ, इसको बनाऊँगी और ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो मैंने इसको इस तरीके से साफ़ कर लिया, बीच से तोड़ के रेशों को अलग कर लिया, अच्छे से साफ़ कर लिया है। और अब इसे धुल के मैंने साइड में रखा। तब तक मैंने मसाला तैयार कर लिया है पीसने के लिए, जिसके लिए मैंने लिया है हरी मिर्च, लहसुन और ये राई, जिसे हम काला वाला सरसों भी बोल सकते हैं। तो इसको मैंने ग्राइंडिंग जार में डाला है और ये देखिए बहुत ही फाइन पेस्ट थोड़ा सा पानी डाल के बना लिया है, मसाला पीस लिया है। तो बस अब कुछ नहीं करना है, गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई चढ़ाएंगे, इसमें डालेंगे तेल। इसी के साथ फ्रेंड्स साबुत जीरा भी डाल देंगे और अच्छा सा इसको चटक जाने देंगे। तो जीरा जब बढ़िया से चटक जाए तेल में, तब हमने जो मसाला बनाया है इसको भी डाल देना है। ये सरसों वाला मसाला बहुत ही अच्छा फ्लेवर लाने वाला है सब्जी में। मीडियम फ्लेम पे भूनते जाएंगे और इसी बीच हम इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर भी मिला लेंगे। यहाँ पे मैं फ्रेंड्स छोटे-छोटे कंटेनर्स में सारे मसाले रख लेती हूँ पास में ही, ताकि हम जब कुकिंग करें तो बहुत ही आसानी से मिल जाए, बहुत टाइम ना लगे, इधर-उधर सामान ज़्यादा बिखरे नहीं। तो मैंने सारे मसाले इसमें अब मिला लिए हैं जितने भी मिलाने थे, और इनको फिर से चला करके मैं पका ले रही हूँ, थोड़ी देर तक भून ले रही हूँ। बहुत ही अच्छा सा खुशबू आ रहा है इसमें। और अब हम इसमें जो ग्वार फली को साफ़ करके रखे हैं उसको इसमें मिला लेंगे। फ्रेंड्स वैसे तो कुछ लोग पहले ग्वार फली को थोड़ा सा भून के निकाल लेते हैं और फिर इसको पकाते हैं, लेकिन मैं उस तरीके वाला नहीं बना रही हूँ। जल्दी में और कम से कम तेल में बनाने वाला ये तरीका है, बहुत ही टेस्टी बनेगा इस तरीके से भी। तो मिक्स करने के बाद मैंने इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी मिला लिया है। तो बस अब हमें कुछ नहीं करना है, नमक भी मिला लिया मैंने। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ढक के पकने दूँगी लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट। तो इसको मैंने अब ढक दिया है और पकने दिया है लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट। यहाँ पे तीन मिनट के बाद मैंने ढक्कन को हटाया और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये पक गया है। तो इसी बीच हम इसमें अब ग्रेवी के लिए पानी मिला लेंगे। तो एक से डेढ़ कप के लगभग पानी मिला लिया मैंने और इनको अच्छे से चला के फिर से ढक दिया है पकने के लिए। इसे हम मीडियम फ्लेम पे अब चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। तो मैंने यहाँ पे साइड चेंज कर दिया है और दूसरी तरफ मैंने रोटी बनानी भी शुरू कर दी है। तो एक तरफ रोटी बनती रहेगी और सब्ज़ी भी उस तरफ हमारी पकती रहेगी। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं बता दूँ, अभी मैंने एक स्पेशल सी रेसिपी बचा के रखी है जो कि मैं रोटी बनाने के बाद बनाने वाली हूँ, इसलिए आप लोग ज़रूर देखिएगा उसको, लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है वो बहुत क्विकली और बहुत ही टेस्टी बनती है। और इसी के साथ फ्रेंड्स, आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, मतलब पहली बार अगर हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और ये लीजिए, देखते ही देखते सब्ज़ी हमारी पक गई है, बहुत ही अच्छे से तैयार है खाने के लिए। तो गैस को ऑफ़ कर लेंगे। और अब जो मैंने कहा था लास्ट में बनाने वाली हूँ मैं रेसिपी, वो है ये टमाटर का भरता, जिसके लिए मैंने गैस पे इसको पकाना शुरू किया है। ये देखिए, थोड़ा सा मैंने लहसुन और मिर्च को भी रोस्ट कर लिया है। इससे बहुत ही अच्छा सा सौंधापन आता है, बहुत ही अच्छा सा ये भुना हुआ तैयार होता है, कच्चापन नहीं रहता है इसमें। तो एक एक करके सब चीज़ें जब पक जाएंगी तो हम इसको गैस से उतार लेंगे और ठंडा करने के बाद हम इसका छिलका साफ़ कर लेंगे। इनको हम धुलेंगे नहीं, पहले ही हमें धुल के इनको भुनना है, पकाना है। धुलने से इसका जो स्मोकी टेस्ट है वो निकल जाता है, इसलिए हम इसको बाद में नहीं धुलेंगे। तो मैंने लहसुन सारे नहीं लिए थे, थोड़े से लहसुन और मिर्च को साफ़ करने के बाद बढ़िया से क्रश कर लिया है खलबट्टे में, ये देखिए। और अब मैंने टमाटर को भी इसमें काट करके टुकड़ों में डाला है छोटे-छोटे, और इनको भी मैंने खलबट्टे में ही बढ़िया से क्रश कर लिया है, कूट लिया है। आप चाहें तो ग्राइंडिंग जार में इसको चला सकते हैं, हल्का सा दरदरा, और हाथों से भी मैश कर सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया से ये क्रश हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे हरी धनिया पत्ती, थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर भी मैंने डाल दिया, और ये टेस्ट के अनुसार नमक मिक्स करेंगे और लास्ट में हम इसमें बारीक कटी हुई प्याज भी मिलाएंगे। तो बस ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी और हमारा टेस्टी सा चटपटा सा टमाटर का भरता बनके तैयार है खाने के लिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए मैंने डिनर में यही बनाया था, ग्वारफली की मसाले वाली टेस्टी सी सब्जी और ये चटपटा सा टमाटर का भरता और रोटी। आपको कैसी लगी हमारी ये आज की डिनर वाली रेसिपी, हमें कमेंट में बताइएगा। पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई चीज़ें और नई रेसिपीज़ के साथ। Bye bye.